इसलिए जब पढ़ाई कर रहे हो ना तो फिर सब कुछ भूल कर, जैसे वो एक हम पढ़ते थे कि अर्जुन ने पानी में देखकर ना मछली की आंख में निशाना लगाया था ना, तो मछली की आंख में निशाना लगाना बेटा, और कर कर सब कुछ कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है।
बिल्कुल।
जब ये कर सकता है Sunal
बिल्कुल बिल्कुल। मैं भी ऐसे ही आया था, कोई अपने दम पे आया था, कोई मेरे रिश्तेदार नहीं यहाँ, कोई मेरे लिंक नहीं थे, ऐसा तो था नहीं कोई मेरे चाचे मामे यहाँ पहले लगे हैं उन्होंने जॉब लगवाई।
तो कोई नहीं कर सकता।
ओके,
आ जाओ भी दोस्तों। और आज ना देखो मेरे साथ में कौन है,
नमस्कार।
नया नया दोस्त बना मेरा, मेरे ख्याल से पंद्रह दिन में होंगे। और जब मेरे को ये पता लगा कि ये यहाँ पर इंजीनियर है तो मैंने सोचा कि बहुत सारे लोगों को जो पढ़ाई कर रहे हैं और उनका एक ड्रीम है कि कहीं पढ़ लिख कर हम किसी दूसरे देश में जाके या विदेशों में जाकर जॉब करेंगे। तो देखो आने के तो बहुत सारे तरीके हैं ना, यहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट टाइप की लोग डिग्रियाँ लेते हैं, डिफरेंट टाइप की पढ़ाई करते हैं और फिर यहाँ पर आते हैं, जॉब करते हैं। लेकिन वो एक बात है ना कि आपको वक्त का और मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। तो जैसे ही ये मेरे को मिला तो मैंने कहा यार मौके का फ़ायदा उठाओ, मौके पे चौका लगाओ।
मौके पे क्या कहा।
हाँ, और मैंने सोचा कि इसके साथ में मिलके एक वीडियो बनाता हूँ जो आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है कि वो ही पढ़ाई कर रहे हो जो पढ़ाई करके Sunal यहाँ पर आया है। तो चलो Sunal से जानते हैं कि वो कैसे आया था। मैंने जैकेट उतार दी, अब सेम टू सेम लग रहे हैं थोड़ा चाचा भतीजे, इसलिए।
बिल्कुल। <laughs>
तो Sunal ये बता कि तूने वहाँ पर इंडिया में जो थी वो क्या एजुकेशन करी थी और उसके बाद यहाँ पर जब तू कैसे आया, क्या प्लान किया था तूने?
हम्म। तो इंडिया में मैं मतलब मेरा पहले आने का यहाँ कोई प्लान नहीं था। तो इंडिया में मैं सिंपल अपना स्कूल जा रहा था। मैं बिलोंग करता हूँ चंडीगढ़ से ओरिजिनली। स्कूलिंग मेरी चंडीगढ़ के पास एक सिटी है पंचकुला, हरियाणा में, तो वहाँ से हुई। एंड भवन विद्यालय स्कूल था, तो गुड स्कूलिंग, मतलब इंग्लिश मीडियम स्कूल था तो इंग्लिश में कंफर्टेबल था। और उसके बाद पेरेंट्स ने पुश किया तो थोड़ा बाकी थोड़ा फ्रेंड्स का प्रेशर था, तो I took admission in engineering college. वहाँ से पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में uh, है, तो वहाँ पे मैंने अपनी बैचलर्स करी इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में। तो उसके बाद बस एक चीज़ के बाद दूसरी चीज़ हुई और मैं यहाँ आ गया। मतलब
यहाँ पर आने के लिए क्या प्रोसेस किया तूने, क्या, ताकि जो लोग देख रहे हैं वीडियो को वो ये जान सकें कि भाई इलेक्ट्रॉनिक्स में, देखो मैंने पहले कहा था कि ये एक तरीका है, यही तरीका नहीं है, ये एक तरीका कि इसने इलेक्ट्रॉनिक्स करी है उसके बाद में फिर ये यहाँ पर आया है।
बिल्कुल
तो इसी से पूछते हैं कि तो किस तरीके से तूने प्लानिंग करी, क्या प्रोसेस था जो तूने इसको फॉलो करा यहाँ पर आने के लिए?
बिल्कुल। हम्म।
सबसे पहला जो मतलब शुरुआत हुई वो था मेरा मन बनाना इंडिया को छोड़ने का, क्योंकि वो एक बड़ा स्टेप है फैमिली से दूर होना और अपने कल्चर से, अपनी लैंग्वेज से दूर होना। तो उसके लिए मैंने अपने कॉलेज में जब मैं बैचलर्स कर रहा था तो मैंने एक वॉलंटियर प्रोग्राम में साइन अप करा रशिया में। तो मैं रशिया गया तीन महीने के लिए, वहाँ पे इंग्लिश पढ़ाई मैंने लोगों को और अपने कल्चर के बारे में बताया और वहाँ पे जनरल लाइफस्टाइल देखा कैसा है आ, एक फॉरेन कंट्री में। और उससे जो एक्सपीरियंस मुझे मिला, मेरे को ऐसा लगा कि आ, बहुत ही वैल्यूएबल है। मतलब जब आप इंडिया से बाहर जाते हो, अपने आपका एक माइंडसेट चेंज हो जाता है बिल्कुल, क्योंकि आपको दूसरे देशों के लोग मिलते हैं और दूसरी भाषाओं में आपको मतलब उनसे कम्युनिकेट करना पड़ता है, बातचीत करनी पड़ती है। तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा।
जब यहाँ आने का प्लान किया तो उसके जो फर्स्ट स्टेप था वो ये था कि जी आर ई करना, और उसके अलावा भी कोई और कोर्स,
राइट, एग्जैक्टली। तो हाँ, उसके अलावा आपको आईलेट्स देना होता है एक तो, या फिर आईलेट्स या फिर कोई भी इंग्लिश लैंग्वेज का एग्जाम। तो उसके लिए मैंने दिया था टॉफल। बहुत सिमिलर है आईलेट्स के। बेसिकली आपकी इंग्लिश, अगर आपने एक बार जी आर ई एग्जाम क्लियर कर लिया तो आपको टोफल और ये आईलेट्स बहुत ही आसान लगेगा, क्योंकि फिर तो आप इंग्लिश में इतने अच्छे माहिर हो जाओगे कि आपको टॉफल, आईलेट्स या जो भी एग्जाम देने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और आप उसके साथ साथ जैसे आप अगर टोफल या आईलेट्स दे रहे हो तो आप Canada और बाकी कंट्रियों में भी अप्लाई कर सकते हो उसके बेसिस पे। तो ये एग्जाम सिर्फ आपको यू एस से आने के लिए नहीं बट बाकी कंट्रीज के लिए भी आपका रास्ता खोल देता है।
कौन सा, जी आर ई, टोफेल और आईलेट, ये तीनों एग्जाम जो है वो।
सो टोफल और आईलेट इंग्लिश के एग्जाम है, इसमें से कोई भी एक ले सकते हो।
हाँ हाँ।
और जी आर ई आपका मैथमेटिक्स का मेन मैथमेटिक्स पे फोकस है, तो वो भी, तो जी आर ई और कोई भी इंग्लिश का एग्जाम, इंग्लिश के एग्जाम कई हैं जैसे आईलेट्स और टोफल और पी टी ई होता है एक Canada के लिए। तो
उसके बाद ये कि बहुत सारे लोग जानते नहीं हैं कि कैसे सर्च करें यूनिवर्सिटीज़ में कि हमें कहाँ जाना है, किस जगह पढ़ना है।
बिल्कुल
वो मेरे से पूछते हैं कि आप बता दो मेरे को, क्योंकि मैं तो इंजीनियर हूँ नहीं ना, मैं मैं तो मेरी डिफरेंट बैकग्राउंड से मैं आया हूँ यहाँ पर। तो क्योंकि ये मिला है, मैंने जैसे पहले कहा था कि मैंने कहा इस बात का फ़ायदा उठाते हैं, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है सिमिलर पढ़ाई करो जिस पढ़ाई को करके ये आया है। तो जब तूने यूनिवर्सिटीज़ की सर्च करी आपको उसके लिए क्या किस प्रकार से करना पड़ा, मतलब क्या किया तूने?
बिल्कुल। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप किस फील्ड में आगे जाना चाहते हो। जैसे आप, मैं इंजीनियरिंग में हूँ बट मैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में था, तो यू एस ए में इलेक्ट्रॉनिक्स का ज़्यादा स्कोप है। अगर आप मैकेनिकल में हो तो आपको जर्मनी जाना चाहिए, क्योंकि जर्मनी में मैकेनिकल इंजीनियरिंग का काफ़ी स्कोप है। और अगर आपको आ, बाकी कोर्सेज करने हैं, नॉन इंजीनियरिंग कोर्सेज, फिर भी आपको पढ़ने जाना है, तो Canada एक अच्छा ऑप्शन है जहाँ पे आप जाके इजीली पढ़ाई भी कर सकते हो और सेटल होने का भी फास्टर ऑप्शन है। तो आपको जब आप यूनिवर्सिटी ढूंढना शुरू करते हो उससे पहले आप जी आर ई का एग्ज़ाम दे चुके होगे, तो आपको आपका स्कोर मिल गया होगा। उस स्कोर के बेसिस पे आप फिर यूनिवर्सिटी शॉर्टलिस्ट करोगे, क्योंकि ऐसा तो है नहीं अगर आपके एग्ज़ाम में अस्सी परसेंट मार्क्स आए हैं और आप आई I T जैसी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करोगे तो वहाँ नहीं होगा। तो इसलिए उस उन नंबरों के बेसिस पे आप कुछ यूनिवर्सिटी शॉर्टलिस्ट करोगे। एक वेबसाइट है जैसे सभी यूज़ करते हैं उसको, U S news dot com. तो उस पर किसी भी, ये सिर्फ इंजीनियरिंग नहीं, किसी भी किसी भी कोर्स में जाने के लिए ये पूरी यूनिवर्सिटी की रैंकिंग लिस्ट देते हैं और उसके बेसिस पे और अपना स्कोर देखते हुए साथ में आप कुछ यूनिवर्सिटीज पिक करोगे, या पाँच से छः।
क्या एक बार फिर से बताएंगे मेरे को कि कौन सी वो वेबसाइट है जहाँ पे जाके ये लोग देख सकते हैं?
ये वेबसाइट है U S news dot com, हम इसका लिंक Description में डाल सकते हैं।
ओके,
तो आ, इसके थ्रू और बाकी आप आ, लोगों से रीच आउट कर सकते हो LinkedIn पे और आ, दूसरी प्रोफेशनल नेटवर्किंग वेबसाइट्स पे। कि मैंने ऐसे ही छः यूनिवर्सिटी जैसे, तो मेरा स्कोर था तीन सौ, मतलब वो स्कोर एग्जैक्टली सुनने में अच्छा लगेगा कि तीन सौ सतारह था तीन सौ चालीस में से। तो
तो वो स्कोर जो है वो किस तरीके से डिसाइड होता है? जो जो स्कोर
ये स्कोर आपका बेसिकली इंग्लिश और मैथमेटिक्स, सो जी आर ई से, बिल्कुल ये जी आर ई का स्कोर है मेरा एक सौ एक सौ नहीं सॉरी तीन सौ सतारह मेरा जी आर ई का स्कोर था।
वो जी आर ई से ही कनेक्टेड होता है? अच्छा, हाँ हाँ।
और उसके उसके बेसिस पे मैंने कुछ यूनिवर्सिटीज पिक करी। और थोड़ा गूगल सर्च करना है, क्योंकि अगर आपको बाहर आना है तो Google search तो आपको आना चाहिए, राइट।
So you have to you have to search on Google या
हाँ, तो उसके बाद मैंने छः यूनिवर्सिटीज पिक करी थी और मुझे छः में से दो में एडमिट आया था। और जिस यूनिवर्सिटी में फिर आपको स्कॉलरशिप मिल रही हो साथ में, या फिर कोर्स वर्क अच्छा हो, या जॉब्स इजीली मिलती हो, उसको आप आपको पिक करना है। तो मेरे केस में जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडा है, फ्लोरिडा स्टेट में वेदर अच्छा था, जॉब्स अच्छी थी, यूनिवर्सिटी बड़ी थी।
मतलब क्या वहाँ पे शुरू में ही ये पता लग जाता है कि अगर हम यहाँ मास्टर्स करने से के लिए आ रहे हैं तो हमारे को जॉब भी अवेलेबल हो जाएगी क्या?
अगर आपको अपना स्किल सेट पे विश्वास है तो आपको जॉब मिलेगी। कॉलेज से उतना फर्क नहीं पड़ता जितना आपके स्किल सेट पे है।
जो आप में मतलब वो ये कि आप में अगर अगर आप में दम है तो फिर आप कुछ भी कर सकते हो, आप निकल सकते हो।
हुनर होना चाहिए, दम है, हुनर है तो निकल जाओ। बिल्कुल
और जितना मेरे को पता है कि जो लोग यहाँ पर मास्टर्स करने के लिए आते हैं उनकी कहीं ना पीछे हिडन एक ये इच्छा होती है कि हम उसके बाद शायद वहीं पर ही कोई जॉब ढूंढ लेंगे। क्या ये सच है ये वाली बात है?
बिल्कुल, सभी जब जब मतलब इतना पैसा लगा के आते हैं तो ये तो होता ही है कि यहाँ जॉब ढूंढ के अपना पैसा रिकवर करना है और यहाँ सेटल होना है। बट वीजा इंटरव्यू में कोई नहीं कहेगा ये।
या वो तो कहते हैं पढ़ने नहीं जा रहे हैं हम वहां पर,
हाँ, वीजा इंटरव्यू में सब कहते हैं मैं पढ़ के दो साल पढ़ के मैं वापस जाने वाला हूँ, बट आ, सबका मोटिव तो यही रहता है कि, और सबको ज़रूरी भी है, अगर आपने आ, मतलब मास्टर्स की फीस रहती है चालीस हज़ार से अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार डॉलर।
वापस आ जाऊंगा। या तो मास्टर्स में जब करने के लिए आप आते हो यहाँ पर, तब क्या जॉब कितनी क्विकली आपको मिल जाती है? मतलब कि आप जिसमें कुछ पैसा भी आप अर्न करने लग जाते हो
बिल्कुल हाँ, तो एक तो है कि आप मास्टर्स करते करते ही आपको इंटर्नशिप मिल सकती है, या फिर आप किसी प्रोफेसर के अंडर काम करना शुरू कर सकते हो।
यूनिवर्सिटी के अंदर ही,
बिल्कुल, तो आपका पहले ही मतलब खर्चने से पहले ही आपको थोड़ा रिकवर हो जाएगा पैसा। अगर वो नहीं होता है अनफॉर्चुनेटली, तो उसके बाद जॉब के लिए आपको तीन महीने मिलते हैं जॉब ढूंढने के लिए, ग्रेजुएशन के बाद, खत्म होने के बाद तीन महीने में जॉब ढूंढो, नहीं तो वापस जाओ।
मास्टर्स मास्टर्स कंप्लीट करने करने के बाद में। देखो एक बात है, इसने कहा कि तीन महीने में जॉब ढूंढो या वापस जाओ। देखो एक बात मेरी याद रखना कि कुछ बनने के लिए आपको कितनी मेहनत करनी है, मैं हमेशा कहता हूं उसकी कोई लिमिट नहीं है। अपनी सारी ऊर्जा, सारा सब कुछ अपना जो है वो सब झोंक देना अपनी पढ़ाई में, क्योंकि जब यहां पर आओगे ना तो यहां पर भी कंपटीशन ऐसा नहीं कि नहीं है यहाँ पर, यहाँ उससे भी ज्यादा कंपटीशन है यहाँ पर। इसलिए जब पढ़ाई कर रहे हो ना तो फिर सब कुछ भूल कर, जैसे वो एक हम पढ़ते थे कि अर्जुन ने पानी में देखकर ना मछली की आंख में निशाना लगाया था ना, तो मछली की आंख में निशाना लगाना बेटा, और कर कर सब कुछ कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है।
बिल्कुल।
जब ये कर सकता है Sunal
बिल्कुल बिल्कुल, मैं भी ऐसे ही आया था, कोई अपने दम पे आया था, कोई मेरे रिश्तेदार नहीं यहाँ, कोई मेरे लिंक नहीं थे, ऐसा तो था नहीं कोई मेरे चाचे मामे यहाँ पहले लगे हैं उन्होंने जॉब लगवाई।
तो कोई नहीं कर सकता।
और मेरी एक्चुअली स्टोरी और मुश्किल है, क्योंकि मैं एक्चुअली जब अपनी मास्टर्स कर रहा था और मैं इंटर्नशिप ढूंढ रहा था, तो मुझे इंटर्नशिप नहीं मिली यहाँ, और बट मुझे इंटर्नशिप मिली इंडिया में, बैंगलोर में।
तो तू यहां से वापस गया मास्टर करके?
तो मैं मास्टर्स करते हुए मैं वापस गया और मैं इंडिया में आठ महीने मैंने इंटेल कंपनी है जो कंप्यूटर बनाती है, उसमें मैंने इंटर्नशिप करी और साथ साथ मैं अपनी मास्टर्स कर रहा था यू एस में।
हाँ हाँ हाँ,
तो मैं मतलब रात को क्लासेस अटेंड करता था, रात का समय जब इंडिया में, यहाँ दिन का होता था, और दिन में मैं अपनी इंटर्नशिप करता था।
क्योंकि रात और दिन का समय होता है।
तो उसके दम पे मैंने आठ महीने जो वहाँ मेहनत करी, उसके दम पे मुझे यहाँ एक इंटर्नशिप मिली इंटेल में ही। उस आ, उस मैनेजर ने मुझे यहाँ रेफर करा और उसके थ्रू मुझे जॉब मिली। तो मतलब वो एक साल की स्ट्रगल जो रही जॉब मिलने से पहले, वो काफी मुश्किल थी। मतलब आ, आप भूल जाते हो कि आप America में हो जब आप पढ़ रहे हो और सारी सारी रात आप लाइब्रेरी में होते हो, भूल जाओगे कि आप एक America में रहते हो, मतलब किताबों में गुम जाओगे। बट उसके बाद बस दो साल का ये स्ट्रगल है और जॉब मिलने के बाद आपकी अमेरिकन ड्रीम शुरू हो जाती है। अगर आपको आपका स्किल सेट है और अगर आप मतलब तेज हो तो आप यहाँ पे भी इंटर्नशिप ढूंढ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मुश्किल, ऐसा नहीं है कि मिलेगी ही नहीं, बहुत लोगों को मिली इंटर्नशिप, बट बस मुझे ऐसा मौका मिला बैंगलोर जाने का, तो मैंने कहा कि अभी जो हाथ में है ले लो उसको, मौके को जाने मत दो।
उसको ले लो। हाँ
और क्योंकि वो मल्टीनेशनल कंपनी है, यू एस की कंपनी है, तो यू एस में ट्रांसफर होना इतना मुश्किल नहीं था।
देखो, मैंने पहले कहा था कि मैं एक पर्टिकुलर फील्ड की बात कर रहा हूँ, बहुत सारी फील्ड से लोग आते हैं यहाँ पर पढ़ाई करके, है ना। कोई यही तो है नहीं इलेक्ट्रॉनिक, कोई मैकेनिकल से आता है, कोई किसी और से आता है, कोई कोई पी एच डी करके आते हैं। तो डिफरेंट तरीके होते हैं। एक तरीका जो है वो ये जो मेरी इससे बात हुई है, I hope कि आप लोगों को काफ़ी कुछ इससे पता लग गया होगा। कोई और ख़ास बात सुना अगर तो इन लोगों को बताना चाहता है या अपनी तरफ से कहना चाहता है तो you can.
हम्म मतलब एक बार ठान लो तो आ, हौसला बना के आ जाओ, क्या कहूँ और कुछ।
Sunal कह रहा है कि अगर ठान लेना कोई कुछ करने की तो कर सकता है।
बिल्कुल।
और देखो, I hope कि जितना आपको जानना चाहिए था यहाँ आने के लिए, जिस फील्ड से ये आया है, कि सब कुछ इसमें इंक्लूड हो गया होगा। फिर भी मैं Description एरिया में कुछ लिंक्स दूंगा जो इससे पूछकर, जहां पर आप लोग जाकर वहां पर सर्च कर सकते हो अपनी, या आगे का प्रोसेस देख सकते हो कि आपको कैसे करना है, क्या करना है।
बिल्कुल।
और बाकी ये कि यार कुछ आपको पॉइंटेड अगर कोई चीज़ें पूछनी हो पॉइंटेड, तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो। और जब भी Sunal के पास वक्त होगा तो मैं इससे रिक्वेस्ट करूंगा कि यार हेल्प कर दे, किसी को तेरी ज़रूरत है, है ना।
<laughs> बिल्कुल, हमें जैसे हमारी किसी ने हेल्प करी यहाँ आके, आपके सीनियर्स हेल्प करी, वैसे ही हम किसी की हेल्प करेंगे।
और
सही है।
तो ये हेल्प करने के लिए तैयार है।
बिल्कुल।
बाकी मेहनत करो, रात दिन भूल कर, मैं कहता हूँ हमेशा जो सारी ऊर्जा, अपना सारा कुछ, सब कुछ झोंक दो तो बन जाओगे कुछ ना कुछ। ये हंड्रेड परसेंट और पक्की बात है। ये बैठा हुआ है, एक एग्जाम्पल देख लो तुम्हारे सामने, है ना।
बिल्कुल।
आने वाले समय में कुछ और बंदे भी पकड़ लिए मैंने, तो जैसे आज इसका इंटरव्यू हो रहा है, फिर किसी और का इंटरव्यू होगा। और I hope कि आप में से बहुत से लोगों से हेल्प मिलेगी। और अब हम दोनों का आपको छोड़ के जाने का समय हो रहा है, और जाने से पहले जो मेरा YouTube का फैमिली है वो जानता है कि मैं क्या कहता हूँ। जाने से पहले बताने, जाने से पहले वही बात मेरे यार, शब खैर, bye guys, take care, I love you.
Alright, bye.